मैं मोदी जी से भी जादा इमानदार हूँ और जिले का सबसा इमानदार ब्यक्ति हूँ मैं भारती जनता पार्टी का सदस्व रहा हूँ हूँ और रहूँगा भारती जनता पार्टी ने बहुत गलत आदमी को टिकट दे दिया है जिसकी वज़ए से राय बरिली में भार्ती जनता पार्टी का प्रत्यासी बुरी तरसे हार रहा है राय बरिली लोक्सवा संस्दी छेतर में यानि की जहां से राहुल का अधी चुनाओ लड़ रहे हैं उसी संसदी छेतर के एक पूर बिधायक सुरेंदर सिंग ने भारती जंता पार्टी के उमीदबार तिनीश प्रताप सिंग पर कमभी रारोप लगाए हैं यहीं नहीं उन्होंने यहां तक कह दिया कि भारती जंता पार्टी में अभी ने नविले विधायक मनोच पांडे जो सामिल हुए हैं वो भी ठीक आदमी नहीं है उन्होंने कहा कि मैं मोदी से भी जाधा इमानदार हूँ यह संसनी खेच खुलासा किया है सुरेंदर सिंग ने सुरेंदर सिंग से बाचीत का पूरा भीरा आप सुनिए देश यह बताने का है कि भारती जंता पार्टी ने बहुत गलत आदमी को टिकट दे दिया है जिसकी वज़ा से राय बरेली में भारती जंता पार्टी का प्रत्यासी बुरी तरह से हार रहा है पांचों बिलान सभा हार रहा है हो सकता है उसकी जमानत भिजब्त हो जाए है कि मैं भारती जंता पार्टी का सरेस्व रहा हूं obsessed रहूंगा जब तक मोदी जी और योगी जी हैं राजनीत में भारत की राजनीत में तब तक मैं उनका प्रसंसक हूं और मैं भारती जन्ता पार्टी में रहूंगा लेकिन मैं प्रत्यासी गलत प्रत्यासी जिले को जिले की विकास को लूपने वाला प्रत्यासी जिले की में कम मैं अपने को जिले में क्या मैं मोदी जी को भी चैलेंज करता हूं कि मैं मोदी जी से भी ज्यादा इमांदार हूं और जिले का सबसा इमांदार व्यक्ति हूं इसलिए इस गंदे व्यक्ति को मैं समर्थन नहीं दे सकता हूं प्रत्यासी के कारण उसके रिकार्ट के कारण उसके चरित्र के कारण उसकी लूट मार नीट के कारण उसके आपसी ठाकरों को लडाने के कारण जमीन कब्जा करने के कारण अपरादियों पर मतलब बिना अपराद के मुकदमा लिखवाने के खिलाफ पुलिस और प्रसासन सब उसके माफिक कहने पर काम कर रही है पुलिस जो भी कहते हैं उप पुलिस और काम करती है फर्जे मुकदमे लिखवाती है सब कुछ कराता हुँ उसकी नीतियों के कारण मैं राय बरेली को ऐसे ऐसे लोगों की राजनीच से दूर रखना चाहता हूँ इसलिए मैं भाजपा जंता पार्टी के प्रत्यासी का बिरोत कर रहा हूँ और इसके लिए हमको पार्टी से कोई सिकायत नहीं सिकायत यही है कि उ गलत लोगों को हाइलाइट कर रही है मनोज पांडे ऐसे गलत लोगों को पार्टी हाइलाइट कर रही है पार्टी जमीन से जुड़े लोगों को नहीं जानती है नहीं पहचान रही है और बिलकुल बड़े बड़े यहां के पैसे वाले राजनितिक के जो कुछ भी है दिन खर पैसा मात तो नहीं रखता पैसा मात तो नहीं रखता लेकिन ऐसे गलत लोग राइब रिली में पनपें और गरीबों का सोशन करें और पूरे पांच भाई मिल करके राइब रिली में साशन करें यह मैं बरदास्त नहीं करता देखे मुझे को ये विश्वास है कि जो प्रेस वाले होंगे वो आज समाचार भेजेंगे तो कल वो पेपर में आएगा और आज तो संभवता आप जो मीडिया वाले हैं वो आज साम से ही आप लोग टीवी में मुबाइल में इसका प्रसारण शुरू कर देंगे ओट देने के लिए ये 24 घंटे बहुत हैं निर्ने लेने के लिए ये 24 घंटे बहुत हैं और इसी हमारे अगर प्रेस कांफिंस से हमारे मीडिया प्रचार से अगर ये जिले में पहुँच जाएगा तो कम से कम एक लाक ओट इनके कम हो जाएगा मैं रिकार्ड हार चाहता हूँ कि राय बरिली से आज तक जिस प्रत्यासी की दो नंबर में जो प्रत्यासी रहा हो उसका रिकार्ड हार अपकी हो दिनेज सिंग का रिकार्ड हार हो दिनेज शिंह पांच लाक ओट से हारेंगे और दिनेज शिंह की जमानत जब्त हो जाएगी। अब जो कोई हेमा माली उनको बचा सकती है ना मनोज पांडे बचा सकते हैं और ना मिद्सा बचा सकते हैं ब्रामणों ने अपना निर्ने ले लिया है और वो अपना आज मनोज पांडे का भाई एक असलाह बाबू की जमीन पर कब्जा करने गया था और उसको धमका रहा था कि मैं भाजपा में आगया हूँ और तुम्हारी ये जमीन हमारी है तुम्हारी नहीं है उसकी जमीन से अपने जमीन के लिए रास्ता निकाल ला था वो आया हुआ है मिलने के लिए लेकिन यहां तक क्यों नहीं आया हम नहीं हैं बता पारे